हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं moni, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम आपको fabric latkan बनाना बताएंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है और ये कम टाइम में बनकर जल्दी से रेडी हो जाता है। तो इसको बनाने के लिए हमने ये डोरी लिया है और स्क्वायर शेप में फैब्रिक कट किया हमने। हमने अपनी डोरी जो है वो रेडीमेड ली है, आप चाहें तो फैब्रिक का डोरी बनाकर भी लटकन लगा सकते हैं। और दो अलग-अलग कलर में हमने कपड़े के दो पीसेस कट किए हैं। तो इस तरीके से मीडियम साइज़ के प्लेट लेंगे आप और ये राउंड में इसके जो चारों तरफ है हम चौक से निशान लगाएंगे। मार्किंग करने के बाद इन निशानों पे हम जहाँ पे हमने निशान लगाया है चौक से, उन्हीं निशानों पर हम अपनी कटिंग करेंगे। कटिंग करने के बाद इसका जो चारों तरफ राउंड शेप में हम हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए गोलाई में सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाकर इसको कंप्लीट कर लेना है। देखिए इस टाइप से सिलाई लगाकर हम पूरे राउंड शेप को कंप्लीट कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, हमने सिलाई लगाकर कंप्लीट कर लिया है। अब इसके चारों तरफ हम राउंड शेप में जो सिलाई लगाया है हमने, वहाँ पे हल्का हल्का कट्स का निशान बनाएंगे। देखिए इस टाइप से। अब इसको हम सेंटर से फोल्ड करेंगे, एक बार इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पे चौक से निशान लगाएंगे। अब थोड़ा सा यहाँ पे कपड़े को हम कट कर लेंगे ताकि हम ये कपड़े को अच्छे से पलट कर सीधे के साइड्स कर लें। देखिए इस टाइप से हम पूरे कपड़े को बाहर निकालते हुए अंदर की तरफ जो हमारा मार्जिन है अंदर की तरफ करते हुए उसको पलट लेना है। और इस तरीके से किसी नुकीली चीज़ से इसके कॉर्नर को जहाँ पे हमने सिलाई किया है उसको अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए इस टाइप से।
तो देखिए हमारा फ्रेंड्स इस ये राउंड शेप में बनकर रेडी हो गया है। अब इसको हम प्रेस लगाकर हम सेट कर लेंगे। अब हम इसको सेंटर से फोल्ड करेंगे, तो इसके सेंटर पर मार्किंग करेंगे और इस टाइप से डोरी को रखेंगे और फैब्रिक को अपनी तरफ से एक बार फोल्ड करेंगे, अपोजिट साइड से भी इस तरीके से फोल्ड करेंगे और सेंटर पर एक स्ट्रेट लाइन बनाएंगे। देखिए इस टाइप से थोड़ा सा मार्जिन लेते हुए हम दूसरी लाइन भी बनाएंगे और इसकी सिलाई कर देंगे। आप चाहें तो बिना मार्किंग के भी सिलाई कर सकते हैं। अब थोड़ा सा दूरी पर हम एक और सिलाई लगा देंगे। देखिए इस टाइप से। अब हम अपने सुई में धागा डालेंगे और जहाँ पे दोनों सिलाई के बीच में गैपिंग है वहाँ पे इस टाइप से हम सिलाई लगाएंगे। देखिए इस टाइप से सिलाई लगाने के बाद अपने धागे को हम खींचेंगे इस तरीके से और इसको राउंड शेप में घुमाते हुए अच्छे से हम टाइट बांध लेंगे और अपने धागे को अच्छे से पक्का करते हुए हमें कट कर लेना है। अब एक साइड से फैब्रिक को इस तरीके से हमें पलटकर सीधा कर लेना है। फिनिशिंग करते हुए अच्छे से हमें इसे सेट कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसी के साथ आज का हमारा ये लटकन का डिज़ाइन कंप्लीट होता है। आपको यह डिज़ाइन कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। और
में तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम आपको बटरफ्लाई latkan design बनाना बताएंगे, जिसको बनाना बहुत ही आसान है। तो हमने ये फैब्रिक लिया है, इसको फोर पीसेस में कट किया है, जिसकी लंबाई और चौड़ाई हमने फोर इंच ली है। अब एक पीस को लेंगे हम, इस टाइप से इसको फोल्ड करेंगे, एक बार और इस तरीके से फोल्ड करेंगे। अब राउंड शेप में इसकी कटिंग कर लेंगे। देखिए इस टाइप से। दूसरे वाले फैब्रिक को भी लेंगे, एक तरफ से इस टाइप से फोल्ड करेंगे, एक बार और फोल्ड करेंगे और इसको भी हम राउंड शेप में कट कर लेंगे। देखिए इस टाइप से। अब इन दोनों राउंड वाले फैब्रिक को एक के ऊपर एक रखेंगे और पिन से अच्छे से सेट करेंगे। अब हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए पूरे गुलाई में हम सिलाई लगाएंगे।
अब दूसरा वाला जो फैब्रिक है इसको इसी तरीके से हम चौकोर में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेंगे। देखिए इस टाइप से चारों तरफ से सिलाई लगाकर हम कंप्लीट कर लेंगे। अब इसके कॉर्नर को हम चारों तरफ कट कर लेंगे इस टाइप से। और जो राउंड शेप हमने ये सिलाई लगाया है इसके राउंड में हम हल्का हल्का कट्स का निशान लगाएंगे। अब इसको सेंटर पे हम हल्का सा कट्स का निशान लगाएंगे ताकि हम जो हमारा मार्जिन है वो अंदर की साइड हो जाए और जो हमारी फिनिशिंग के साथ जो कपड़ा है वो पलट कर सीधा कर लेंगे। देखिए इस टाइप से हम फिनिशिंग के साथ अच्छे से इसको सीधा करेंगे और इसके कॉर्नर को सेट करने के लिए हम किसी नुकीली चीज़ से इस टाइप से सिलाई को बाहर करते हुए कपड़े को हम अच्छे से सेट कर लेना है। और दूसरे वाले कपड़े में भी हम सेंटर पे कट का निशान लगाएंगे, यानी फैब्रिक को कट कर देना है और इसको भी पलट कर हम सीधा कर लेंगे। इसके भी कॉर्नर को हम अच्छे से सेट करेंगे बाहर की तरफ निकालते हुए और प्रेस लगाकर दोनों फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लेना है। अब एक कॉर्नर से हम दूसरे कॉर्नर तक मिलाते हुए सेंटर से फैब्रिक को फोल्ड करेंगे और इसके सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे इस टाइप से। राउंड वाले फैब्रिक को भी हम इस तरीके से सेंटर से फोल्ड करेंगे और इसके भी सेंटर पे हम चौक से निशान लगाएंगे इस टाइप से और इस तरीके से एक के ऊपर एक रखते हुए हम सिलाई लगाएंगे। तो सुई में धागा डालेंगे और इस तरीके से हम सिलाई लगाकर जहाँ पे हमने चौक से मार्किंग की है उसी पे हम अपनी सिलाई लगाएंगे इस टाइप से। थोड़ा सा फैब्रिक छोड़ते हुए हम इसको दूसरे वाले फैब्रिक पर इस टाइप से रखेंगे और सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगाने के बाद जो हमारा धागा है उसको इस तरीके से हम बाहर की तरफ खींचेंगे और नीचे, नीचे की साइड से भी जो धागा है उसको इस तरी-, तरीके से खींचेंगे और इसको अच्छे से सेट करते हुए हम बटरफ्लाई का शेप देंगे इस टाइप से। और धागे को अच्छे से राउंड शेप में इस तरीके से घुमाते हुए हम टाइट बांध देंगे और पीछे की साइड से पक्का करते हुए हम थ्रेड को कट कर लेना है।
अब छोटा सा लेस लेंगे और इसको राउंड शेप में सिलाई जहाँ पे हमने लगाया इस तरीके से सेट करते हुए इसे भी हम सुई धागे की मदद से अच्छे से अटैच कर लेंगे सिलाई लगाकर। देखिए इस टाइप से। अब हम डोरी लेंगे, तो एक छोटी डोरी लेंगे जिसकी लंबाई हमने छः इंच ली है और दूसरी डोरी की लंबाई हमने नाइन इंच लिया है। अब इस पर हम छोटे से फुलना यानी कि लटकन बनाकर लगाएंगे। तो सबसे पहले हम जो छः इंच की हमने डोरी लिया है उसको इस टाइप से उसमें लटकन बनाकर अटैच करना है। एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है और डोरी को हम अच्छे से फिनिशिंग के साथ पलट लेंगे। देखिए इस टाइप से। अब दूसरे वाले डोरी में भी हम लटकन बनाकर कंप्लीट कर लेना है। इसमें हम दोनों साइड लटकन बनाकर कंप्लीट करेंगे। अब दोनों डोरी को एक एक डोरी को हम ये इस टाइप से सेंटर से फोल्ड करेंगे और जो हमारी छोटी वाली डोरी थी उसको सेंटर पे इस तरीके से बांधकर इसको अच्छे से सेट कर लेना है। देखिए इस टाइप से। अब इस डोरी को हम पीछे की साइड से अच्छे से सुई धागे की मदद से स्टिच कर कर सेट कर लेना है। इसके सेंटर पे हम एक सौ बटन भी अटैच कर देंगे। तो फ्रेंड्स इसी के साथ हमारा आज का यह डिज़ाइन बनकर कंप्लीट होता है। आपको यह डिज़ाइन कैसा लगा हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। उसके साथ साथ बेल वाली बटन को ऑन करें और पूरा वीडियो देखने के लिए thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।